नमस्कार और सलाम। आज के ये बातचीत में democracy आजकल में हम वही कुछ अहम बातें वो करेंगे जो अखबार और टेलीविज़न चैनल ज़्यादातर इस पर नहीं गौर करते। democracy आजकल में हम चाहते हैं कि आपका भी पार्टिसिपेशन रहे, आप सवाल करें, कमेंट्स रखें, ज़रूर इसके ऊपर अपनी टिप्पणी दें। तो इस हफ्ते के ये एपिसोड में हम दो तीन अहम चीज़ों पे अहम बात करेंगे। एक तो नागरिकता, nrc को लेकर एक देश भर में एक हवा, एक डर, एक आ, बहुत सारी चीज़ें फैली जा रही हैं ऊपर से लेकर नीचे तक। तो assam में इस वक्त nrc को लेकर, जहाँ पे nrc पहले लागू किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर अभी तक, वहाँ पे कुछ खास कारणें थे assam को लेकर। assam अकॉर्ड हुआ, बांग्लादेश के जंग के बाद वहाँ पे वहाँ के सरजमीन पे कुछ असर हुई, तो वहाँ पे एक कॉन्टेक्स्ट कुछ अलग था। मगर खैर, अक्टूबर तेरह 2019 को रात के तकरीबन साढ़े नौ बजे आलिसिंगिया गांव के रहने वाले, ढेकियाजुली पुलिस स्टेशन के रहने वाले दुलाल पॉल नाम के एक आदमी सोनितपुर से तेजपुर डिटेंशन कैंप में उनका देहांत हो गया। अफसोस की बात है, दो साल में वो वहाँ पे रहे थे। आ, उनके परिवार का कहना है, हमारे ख़ास जमशेर अली जी ने उनसे बातचीत की, परिवार का कहना है कि उनके पास पूरे डॉक्यूमेंट्स थे, ज़मीन के डॉक्यूमेंट्स, लैंड ओनरशिप के डॉक्यूमेंट्स 1960 से लेकर थे, फिर भी उनको फॉरेनर डिक्लेयर किया गया और उनको डिटेंशन कैंप में दो साल रखा गया। मई 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था कि जो भी डिटेंशन कैंप में तीन साल से ज़्यादा रहा हो, रही हो, उनको छोड़ देना चाहिए एक एक लाख रुपए के बॉन्ड लेकर। nrc के फाइनल लिस्ट आने से कुछ एक हफ्ते पहले assam सरकार ने दस लोगों को रिहा किया था। कितने लोग आज तक, अभी तक ये डिटेंशन कैंप में हैं? डिटेंशन डिटेंशन कैंप कौन से कानून को लेकर स्थापित हुए हैं? फिलहाल assam में तीन डिटेंशन कैंप है कैंप है, महाराष्ट्र में एक बनाया जा रहा है, कर्नाटक में बनाया जा रहा है। लोगों के मन में डर है क्योंकि प्रशासन और हुकूमत जिस तरह काम करता है गरीबों के लिए, मेहनत कश वर्ग के खिलाफ, जिसकी सुनवाई नहीं होती, जो अंग्रेज़ी नहीं बोल पाते, जिसका कोई जात को लेकर अपर कास्ट या अपर क्लास स्टेटस नहीं है, उनके ऊपर किस तरह का असर होता है डॉक्यूमेंट्स नहीं होने का, ये हम assam में बहुत बारीकी से देख रहे हैं। खैर, दुलाल पॉल का देहांत हुआ और 25 लोगों की इस तरह की मृत्यु assam के डिटेंशन कैंप्स में हुई है, ये सरकार का ही मानना है, असेंबली में रखे हुए आंकड़े हैं। सरकार ये भी कहता है कि 1133 लोग assam assam के डिटेंशन कैंप में आज बंद हैं। ये 26 लोगों में से 12 लोग हिंदू थे। तो हिंदू मुसलमान का भी सवाल नहीं है, आप गरीब है, चाहे कौन से भी तबके से हो, कौन से भी समुदाय से हो, आपके ऊपर असर पड़ेगा। जैसे हमने गए हफ्ते हमारे nrc को लेकर जब बम्बई में हियरिंग हुआ तो हमने अनीमा दे जी, सुब्रोटो दे जी और गोपाल दास की कहानियाँ बम्बई के मुंबई मराठी पत्रकार संघ में सुनी। तो बंगाल में, assam के करीब बंगाल है, बहुत बड़ा राज्य है, उत्तर प्रदेश के बाद भारत हिंदुस्तान का सबसे सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है, पॉपुलर स्टेट है। बंटवारा विभाजन का वहाँ पे भी इम्पैक्ट हुआ है, बांग्लादेश वॉर का भी इम्पैक्ट हुआ है, और वहाँ पे तकरीबन 20 लोगों की मृत्यु, सरकार कहती है 11, मगर हमारा कहना है कि 20 लोगों की मृत्यु ये पूरे नागरिकता के क्राइसिस की वजह से हुई। खुदकुशियाँ हुई हैं, हार्ट अटैक्स आए हैं लोगों को, और लोग बशीरत जैसे जगह पे 3-4 लोगों की मृत्यु हुई। बड़े बड़े कतार लगे हुए हैं बर्थ सर्टिफिकेट लेने के लिए, धूप में लोग खड़े हैं, बारिश में लोग खड़े हैं, परेशान हैं। एक डर फैलाया गया है हुकूमत की तरफ से कि nrc लागू किया जाएगा और nrc की वजह से बहुत सारी खबरें आ रही है, उसकी वजह से लोगों के मन में डर है। गृह मंत्री, भारत के गृह मंत्री का ये कहना है कि nrc कोई भी तबके, एक तबके के खिलाफ नहीं इस्तेमाल होगा, सिर्फ इलीगल माइग्रेटर, घुसपैठिया और दीमकों के खिलाफ इस्तेमाल होगा। मगर आपको पता है, हमें पता है कि जब प्रशासन हमका काम, अपना काम शुरू करता है, जब राजनीति प्रशासन पे दबाव लाई जाती है, तो किस तरह का असर कहाँ पे किसके ऊपर पड़ सकता है। हमारी ये मांग सरकार से है कि assam की बात अलग है, assam में आप ज़रूर एक assam अकॉर्ड की वजह से पूरे तबकों ने इस पर कबूल करके nrc का कबूल किया था, बाकी बाकी भारत हिंदुस्तान में यह लाना गैर कानूनी तरीके से लाना वाजबी नहीं होगा, मुनासिब नहीं होगा। फॉरेनर ट्राइब्यूनल क्या इनका कानूनी आधार क्या है, इसके ऊपर भी हम स्पेशल एपिसोड करेंगे। डिटेंशन कैंप के कानूनी आधार क्या है, इसके ऊपर भी हम आपके सामने एक स्पेशल एपिसोड में साथ में लाएंगे। फिलहाल फिलहाल हम इतना ही कह रहे हैं कि nrc का प्रोसेस assam में प्रॉब्लमेटिक हुआ है। डी वोटर और सस्पेक्टेड फॉरेनर्स का भी प्रोसेस में बहुत सारे सवाल पैदा हुए हैं। इसलिए bengal में जो आज सूरत हाल है, और वहाँ के तो भारतीय जनता पार्टी के kailash vijayvargya तो खुलेआम कह देते हैं, कह रहे हैं कि वहाँ पे हम nrc तब तक नहीं लागू करेंगे, शायद उनकी नज़र 2021 या 2024 के इलेक्शन है, 21 में स्टेट इलेक्शन है, 24 में अगला लोकसभा चुनाव है। उनका ये कहना है नहीं, हम पहले citizenship अमेंडमेंट बिल लाएंगे, उसके बाद हिंदुओं को सब शामिल कर देंगे और उसके बाद हम लाएंगे nrc. इस तरह की डिविजिव राजनीति खेलने वाली रूलिंग पार्टी के लिए हमारा एक ही सवाल है कि आप क्यों भारत हिंदुस्तानियों को इस तरह डिवाइड कर रहे हैं, मज़हब के नाम पे, धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे। It is not healthy for a democracy, it's not healthy for our constitution. Bengal के लोग आज भी एक पैनिक में हैं और हमारे हमारे पास गुजारिश आ रही है citizen for justice and peace में कि जैसे हम लोगों ने assam में काम शुरू किया वैसे हम लोग bengal में भी काम शुरू करें। हम ज़रूर करेंगे, जहाँ पे हमारी ज़रूरत पड़ेगी हम वहाँ पे ज़रूर जाएंगे। तीसरी बात हम कहना चाह रहे हैं, आज अचानक सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आया सुबह कि प्रतीक हजेला जो nrc के कोऑर्डिनेटर थे assam में हैं अभी तक 2013 से लेके आज तक, उनको अचानक मध्य प्रदेश के आईएएस काडर में भेजा गया।
सवाल उठाए गए हैं कि क्यों अचानक इनका ट्रांसफ़र किया गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने कारण तो पब्लिक में नहीं दिया, मगर जहाँ तक assam के हमारे साथी हमको कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि वहाँ पे दो तीन पुलिस के कंप्लेंट हुए हैं उनके खिलाफ, क्रिमिनल कंप्लेंट, और उनके ज़िंदगी और उनके लाइफ पे एक थ्रेट है, एक पूरी दिल मतलब there is a threat perception on his life because of the groups that have filed these complaints alleging wrongful exclusion from the NRC. इसीलिए प्रतीक हजेला को आज ही सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसफ़र किया। तीसरी बात हम आपके सामने रखना चाहेंगे, whatsapp university और नफ़रत को लेकर। आपने देखा ही होगा कि महाराष्ट्र के इलेक्शंस में और हरियाणा के इलेक्शन जो हो रहे हैं, झारखंड के इलेक्शंस हो रहे हैं, उसमें नफ़रत की गोलियां लोगों को पिलाई जा रही है। इलेक्शन कमीशन ने मुंबई के आ, मुंबई के bjp चीफ के ऊपर एक नोटिस भी भेजा है कल, उसके ऊपर हमने खास एपिसोड भी किया था, उसके ऊपर हम नहीं जाएंगे, मगर ये हम ज़रूर करेंगे कि lse London school of economics की एक बहुत एक अहम स्टडी निकली है जो whatsapp university और whatsapp के जो ग्रुप्स है उसके उन्होंने स्टडी किया है। What does this study tell us? एक तो हम बात बता दें हमारे दर्शकों को कि मार्च 2020 में नैसकॉम नाम के एक बहुत बड़ी संस्था है जहाँ पे पूरे आ, हमारे टेक्नोलॉजी कंपनीज का एक फाउंडेशन है, नैसकॉम और whatsapp कंपनी साथ में मिलके एक एक हज़ार दो हज़ार लोगों की बड़ी ट्रेनिंग फेक न्यूज़ के खिलाफ भारत हिंदुस्तान में दिल्ली में लेने वाला है। आप उसमें शामिल हो सकते हैं। W W W my Kartavya dot com पे आप जाइए और रजिस्टर कीजिए। आप वहाँ पे फेक न्यूज़ के खिलाफ किस तरह आप ट्रेन हो सकते हैं ताकि आप फेक न्यूज़ को, गलत खबरों को पकड़ सके, आप ज़रूर रजिस्टर कर लीजिए। ये खबर आज ही आई है या कल आई है। ये जो स्टडी lse में निकाली गई है, उन्होंने 250 लोगों के इंटरव्यू करके ये स्टडी उन्होंने निकाली है। स्टडी के मुताबिक उनका ये कहना है, और ये 250 जो इंटरव्यूज़ किए गए वो कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में किए गए। और उनका ये कहना है कि अगर आप ग्रामीण और शहरी विभाग से है भारत हिंदुस्तान में, अगर आप ऊपरी तबके के हैं, अपर कास्ट और अपर क्लास, अगर आप मेल या फीमेल है, upper caste, upper class, urban Indian, और आप हिंदू हैं, तो आप मुसलमान, पाकिस्तानी और दलित के खिलाफ, कम्युनिस्ट के खिलाफ, सवाल उठाने वाले मानवाधिकार कार्यकर्ताओं के खिलाफ गलत चीज़ मानने में आपकी मानसिक तैयारी बिल्कुल है। इसका मतलब है कि ये जो whatsapp फैक्ट्री है, ये whatsapp university है, वो ख़ास उन तबकों को आ, के लिए बनाई जा रही है, वो whatsapp क्रिएट जा रहे हैं, क्रिएट किए जा रहे हैं ताकि अपर कास्ट और मिडिल कास्ट हिंदू मेल और फीमेल इंडियंस इस तरह की बातें सोचे, इस तरह की बातें पे सहमत हो जाए और फिर उसी तरह की राजनीति को वोट दे जो आज हुकूमत राज अपने पे कर रहा है। तो we need to tackle this WhatsApp factory, we need to tackle this WhatsApp university. कैसे ये करना, ये बहुत लंबा चौड़ा सवाल है, आसान जवाब नहीं है। चहेते टेलीविज़न एंकर ravish kumar का कहना है कि आप ये टेलीविज़न चैनल जो जहर उगालते हैं उसको देखना ही बंद कर दीजिए, मगर क्या ये एक ऑप्शन है हमारे पास? आप और हम देखना बंद कर देंगे, मगर the vast majority of upper caste, middle class Indians वो तो देखते रहेंगे, इसके ऊपर उनके ऊपर असर पड़ता रहेगा। मेन ये चीज़ है कि क्या हम तैयारी अपने आप में रखते हैं कि इस जहर का मुकाबले मुकाबला करेंगे, सिस्टमेटिकली करेंगे, सोशियो पॉलिटिकल एजुकेशन करेंगे, आर्थिक इश्यूज़ पे, हमारे संविधान पे, बहुत सारे इश्यूज़ हैं इसको लेकर। हमारे जनरेशन और हमारे जो मतलब पचास साल के ऊपर जो हम लोग हैं, we were beneficiaries of the leftovers of the national movement. क्या हम हमारे मिलेनियल्स और पोस्ट मिलेनियल्स के लिए इस तरह की बातें हम रख पाएंगे जिससे वो इतिहास जिससे ये देश बना था और आज भी बना है वो कायम लोगों के दिल और दिमाग में रहे। आप democracy आजकल को देखते रहिए, अपने कमेंट्स भी ज़रूर देते रहिए, टिप्पणियाँ भी देते रहिए, कौन से विषय पे हमें बातचीत करना करना चाहिए उसकी भी सजेशंस दीजिए। अगले हफ्ते तक एपिसोड में आप हमारे शामिल रहिए। Thank you very very much.